नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Study Centre 4u पर। आज हम पढ़ने वाले हैं ऊंट पर आसान शब्दों में निबंध। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो आइए शुरू करते हैं। ऊंट एक पालतू पशु है। यह सामान्यतः रेगिस्तान में पाया जाता है। ऊंट के चार पैर, दो आँखें, दो कान और एक छोटी पूंछ होती है। इसकी गर्दन बहुत लंबी होती है। उसके पैर चौड़े और गद्देदार होते हैं। ऊंट भूरे रंग का होता है। उसके पीठ पर एक बड़ा कुबर होता है। उसके कुबर में वसा जमा होती है, जो धीरे धीरे ज़रूरत पड़ने पर पानी या ऊर्जा में बदलती रहती है। ऊंट को प्यास कम लगती है, इस कारण वह बिना पानी के एक महीने तक रह सकता है। पानी के संग्रहण के लिए इसके पेट में एक विशेष प्रकार की थैली होती है, जो अपने अंदर पानी का संग्रहण करती है। वह झाड़ियाँ, कांटेदार पौधे, पत्ते, घास, गन्ने और अनाज खाते हैं। ऊंट का इस्तेमाल रेगिस्तान में यातायात के लिए किया जाता है। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है। ऊंट के पांव चौड़े और गद्देदार होने के कारण वह रेत में नहीं धंसते। वह रेगिस्तान में लगभग 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकता है। ऊंट की बुद्धि बहुत ही तेज होती है। ये एक बार जिस रास्ते से गुजर जाता है उस रास्ते को फिर वह कभी नहीं भूलता। ऊंट एक दिन में लगभग 35 लीटर तक पानी पीता है। सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने में भी ऊंट का अधिक उपयोग किया जाता है। ऊंट पुराने ज़माने में भी राजा महाराजाओं का विशेष वाहन रहा है। साथ ही गणतंत्र दिवस पर ऊँटों पर सैनिक बैठकर विभिन्न प्रकार के करतब दिखाते हैं। राजस्थान में पाकिस्तान बॉर्डर पर सैनिक दुश्मनों पर नज़र रखने के लिए ऊँटों की मदद रखते हैं।
एक ऊँट का जीवन काल पचास साल का होता है और जब ऊँट की मृत्यु भी हो जाती है तो इसके बाद भी इसके शरीर से कई प्रकार की सामग्री बनती है जो बहुत महंगी और महत्वपूर्ण होती है। इसके चमड़े से जूते भी बनाए जाते हैं। उनके शरीर के बालों का उपयोग कपड़े बनाने की फैक्ट्रियों में किया जाता है, जिसमें रस्सी, थैली, कोट, ऊन आदि विशेष है। ऊँट वास्तव में मानव के लिए बहुत उपयोगी पशु है। हम लोगों को उसके साथ दयापूर्वक बर्ताव करना चाहिए और उसकी उचित देखरेख करनी चाहिए। दोस्तों, आपने देखा ऊंट पर आसान शब्दों में निबंध। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.